हेलो दोस्तों, मैं कंवल आप सबका स्वागत करता हूं आपके GS 1 मॉड्यूल में। उसके अंदर हम history के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि मैं history का ही तो टीचर हूं। अगर history एज अ सब्जेक्ट की बात करें तो उसमें से जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ही बेसिक, बहुत ही सिंपल, और क्योंकि आपने Prelims के लिए इतनी पहले ही history पढ़ी होती है तो मोर और लेस आपको सारा कंटेंट आता ही होगा। आज के इस लेक्चर में, ये जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, इसमें मैं डिस्कस करूंगा कि किस तरह से पिछले पाँच साल में क्वेश्चंस रहे हैं, उनका ट्रेंड क्या रहा है, किस टॉपिक में से ज़्यादा वेटेज है, तो किस तरह से हमारे को तैयारी करनी चाहिए। ज़्यादा मेरा फोकस ये होगा कि आपका थॉट प्रोसेस किस तरह से बनेगा अगर आप history एज अ मॉड्यूल को देखते हैं for your mains examination. Every year ढाई सौ नंबर का आपका GS 1 का पेपर आएगा। So the marks for the history module varies for about sixty से लेके 85 तक आपके मार्क्स को वेरी किया जाएगा। मेंस का जो कंपोनेंट है उसका जो ट्रेंड है वो कम होता जा रहा है। एंड सेम वाइज अगर हम कल्चर एज अ कंपोनेंट की बात करें, its prominence is increasing every year, वो हम अभी देखेंगे। तो वहां पर हमारे को ये पता लगता है कि जो हम ट्रेडिशनली history को जिस तरह से सोचते हैं वो अब बदलता जा रहा है, तो उसके साथ हमारे को थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़ेंगे। पर history एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी, because इसमें जो रिटर्न्स है अगर आप बहुत ज़्यादा पढ़ के चले जाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा नहीं आएंगे। बट मोर और लेस अगर आपकी जितनी भी Prelims रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है, जितनी भी अभी आप अभी तक आपने पढ़ी है, उसी को हम चैनलाइज करने की कोशिश करेंगे कि इन टॉपिक्स में या कुछ ऐसे सर्टेन एरियाज हैं जहां पर हम ध्यान देंगे तो उससे आपका जो रिटर्न है वो ज़्यादा से ज़्यादा आ जाएगा। सो I hope that कि जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ उसको आप ज़्यादा फोकस करेंगे। नो डाउट आपको जितना भी वैल्यू एडिशन मटेरियल चाहिए, जितना भी टॉपिक्स चाहिए जिसके ऊपर प्रोबेबल क्वेश्चन बन सकते हैं, वो तो आपको प्रोवाइड कर ही दिया जाएगा। पर अगर आप पूरा ओवरऑल तैयारी कर रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि उन एरियाज के ऊपर आपका ज़्यादा हमेशा फोकस रहे जहां से आपको रिटर्न बहुत ज़्यादा मिल सकता है, जैसे कि पॉलिटी, इकॉनमी, क्योंकि वहां पर नए टॉपिक्स, न्यू करंट अफेयर्स में से जो रेलेवेंट टॉपिक्स बनते हैं उनमें से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। और उसी के चलते आज का ये स्पेशल इंट्रोडक्टरी लेक्चर है जहां पर मैं आपके थॉट प्रोसेस के ऊपर काम करना चाहूँगा, जिस तरह से हम पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को देखेंगे। सबसे पहले तो अगर हम बात करें, ये वेटेज है मार्क्स के कितने नंबर के पिछले पांच साल में क्वेश्चन आए हैं। सबसे पहले अगर हम 2018 की बात करें तो 75 marks, 2019 75 marks, 2022 sorry 2020 85, 75 and 60 marks. So the least जो अभी तक हमने देखा history में से पिछले साल पांच साल में, वो है 60 मार्क्स का पेपर, जो कि बाकी अगर हम सोसाइटी और ज्योग्राफी की बात करें, ज्योग्राफी की जो इंपॉर्टेंस है मेंस के अंदर अब हर साल बढ़ती जा रही है। एंड ज्योग्राफी क्योंकि एनवायरनमेंट के साथ भी बाकी एग्रीकल्चर एज अ कंपोनेंट भी अब एड ऑन हो चुका है, तो यहाँ पर GS 1 में उसकी जो इंपॉर्टेंस है वो ज़्यादा हो चुकी है। तभी मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर आप ट्रेंड के हिसाब से चलेंगे तो हम ज़्यादा अच्छे से तैयारी कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे history को लेके बहुत ज़्यादा डर जाते हैं कि बहुत सारा सिलेबस है, किस तरह से होगा, किस तरह से उसको मेंस के लिए चैनलाइज करेंगे।
तो अगर आप ये कोर्स ले रहे हैं तो मेरा काम सिर्फ इतना है कि आपको सही रास्ते के ऊपर लेके जाना। जहाँ पर history की वेटेज कम होगी तो मैं आपको साफ कह दूंगा कि आपको इतना ही अपना दायरा रखना है, उससे ज़्यादा हमारे को टेंशन नहीं लेनी। यहाँ पर जब हम 75 मार्क्स की बात करते हैं, इसका अगर ब्रेकअप की बात करें, नॉर्मल ब्रेकअप नहीं, तो मॉडर्न सिर्फ 10 नंबर की पूछी गई, मतलब कि एक question culture 35, world 15 and PIC 15। अब एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बच्चे जिसकी बहुत ज्यादा टेंशन लेते हैं वो है वर्ल्ड history एंड दूसरा है पोस्ट इंडिपेंडेंस कंसोलिडेशन। दो टॉपिक्स जो आप, अ, Prelims के लिए नहीं पढ़ के जाते, जिसके लिए आपके पास बहुत ज़्यादा रेलेवेंट मटेरियल नहीं है। और सबसे बड़ी जो आपको डर लगता है when you go for mains examination is that कि how to learn the required information from these two topics. But if you analyse the last 5 year examination, तो वहां पर वर्ल्ड का एक बार, वर्ल्ड और पीआईसी में से 2018 में 30 मार्क्स का पेपर आया, विच रफली कॉन्स्टिट्यूट्स अबाउट 8% ऑफ your paper अगर GS 1 की बात करें। फिर यहाँ पर वर्ल्ड का एक क्वेश्चन है 15 मार्कर, 2020 में कोई क्वेश्चन नहीं है। वर्ल्ड का यहाँ पर एक क्वेश्चन है, पीआईसी का एक क्वेश्चन है और यहाँ पर वर्ल्ड का कोई भी क्वेश्चन नहीं है। मतलब कि अगर वर्ल्ड का क्वेश्चन आएगा तो it will be of 15 marker, एक क्वेश्चन से ज्यादा कभी भी हमारे को ट्रेंड नहीं देखने को मिला। और सेम वाइज पीआईसी का अगर हम पिछले 5 साल की बात करें तो एक दो बार हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन है जो कि मोर और लेस 10 मार्कर आपको पूछा जाएगा। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं कि वर्ल्ड और पीआईसी की क्या इंपॉर्टेंस है, कि पहले हम उन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे एंड सेम वाइज अगर आपको सोसाइटी को आप देखें तो वहां पर प्रोमिनेंस बहुत ज्यादा है सोसाइटी में, जो गिने चुने टॉपिक्स हैं जिनमें से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा वो आप पहले करो। उसके बाद ज्योग्राफी में जिन टॉपिक्स के ऊपर ज्यादा फोकस है उनको पहले करोगे। ये जो वर्ल्ड history और पीआईसी है आप इसको लीस्ट प्रायोरिटी में रखते हुए लास्ट में रखोगे, क्योंकि शायद ही क्वेश्चन पूछा जाए। यहाँ पर नो डाउट आपको इस पूरे मेंस मॉड्यूल के अंदर मैं पूरी वर्ल्ड history करवा दूंगा, जितने भी टॉपिक्स है रेलिवेंट उसके बारे में सब कुछ बता दूंगा। ये भी बताऊंगा कि किस तरह से वहां पर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, विजुअलाइज किस तरह से होगा, थॉट प्रोसेस क्या होना चाहिए, अटेम्प्ट किस तरह से करेंगे कि अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आता फिर भी हम किस तरह से अटेम्प्ट करके आएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, करने हैं। तो ये जो पूरा मॉड्यूल कोर्स, चाहे मैं सिर्फ history का ले रहा हूं, उसके अलावा भी मैं आपका थॉट प्रोसेस शेप करने की कोशिश करूंगा कि हाँ अगर कोई भी क्वेश्चन वहां पर पूछा गया है तो आप इस तरह से वहां पर अटेम्प्ट करके आएंगे। उसके अलावा अगर हम मॉडर्न की बात करें, मॉडर्न 10, 50, 35, 40 एंड 20।
तो मॉडर्न में हमारे को बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिल रही है। यहाँ पर जो 20 का था अगले साल 20 का रह चुका है, पर एक साल ये 50 मार्क्स का भी आया, आया हुआ है, विच इज रफली 1/5 of the paper. But this modern section is comparatively very easy. Very easy क्यों कह रहा हूँ, अभी मैं आपको सारे क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा कि जितनी आपके पास इंफॉर्मेशन है जो आपने Prelims के लिए पढ़ ली थी उसी को आप एक्सट्रैक्ट करते हुए you can use that information in your mains answer. And अगर आप एक बार आपने आंसर राइटिंग सीख ली है, अगर आपको पता है कि इस तरह से आंसर्स लिखे जाते हैं, इंट्रोडक्शन ये होगा, बॉडी ये होगी, कंक्लूजन इस तरह से होगा, फिर वहां पर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो in case you are preparing for this GS one course या फिर आप अपने एंड पे भी अगर आप कर रहे हैं तो मॉडर्न को आप लास्ट में करेंगे। क्यों कह रहा हूं, चाहे इसमें बहुत ज्यादा मार्क्स हैं पर इसको लास्ट में क्यों करेंगे, क्योंकि इसमें ज्यादातर इंफॉर्मेशन आपको पता है, you know all the desired facts and figures that are required. क्योंकि यहाँ पर ऐसा तो नहीं है कि आपको एग्जैक्ट किसी ईयर को ध्यान में रखना है। जैसे हम अभी क्वेश्चन को देखेंगे that what was the impact, what was the economic and the societal impact of the famines that happened during the year of 1770s। तो आपको पता है कि उस टाइम पीरियड के दौरान कौन-कौन से फेमीन्स हुए हैं। अगर आप दिमाग लगाओ कि किसी फेमीन का इंपैक्ट क्या होगा, वो आप सीधा लिख दोगे। सिर्फ आपको साथ में as a fodder material as examples कुछ कुछ रिवोल्ट्स को, सॉरी फेमीन्स को मेंशन करना है ताकि वो एक history का आंसर लगे। यही पूरा एजेंडा रहेगा इस कोर्स का। पर जिस चीज की हम तैयारी अच्छे से करेंगे वो है कल्चर, क्योंकि कल्चर की जो प्रोमिनेंस है वो बढ़ती जा रही है और ये एक ऐसी चीज नहीं है जो आप खुद से कर सकते हैं। अगर पिछले 3 साल की बात करें, 50 मार्क्स, 10 मार्क्स एंड 40 मार्क्स, तो हर साल अब क्योंकि कल्चर पूछा जाता है 20 से 25 मार्क्स अगर हम एवरेज लेके चले वो पूछा जा रहा है, और ये एक फिर स्कोरिंग एरिया रहेगा जहां पर बाकी बच्चे ज्यादा नहीं फोकस करके जाएंगे। कुछ गिने चुने टॉपिक्स ही हैं, कुछ गिने चुने थीम्स हैं जिनको हम अच्छे से तैयारी करेंगे ताकि कल यहाँ पर, क्योंकि अगर हम टाइम इन्वेस्ट करेंगे तो हमारे को आउटपुट मिलेगा, तो वही हमारा सारा एजेंडा रहेगा। अभी एक एक करके क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे ताकि आपको ज्यादा क्लैरिटी मिल जाए। ये सारा मार्क्स का ब्रेकअप है तो आपके सामने मैंने रख दिया कि मॉडर्न कल्चर पीआईसी वर्ल्ड। जब हम कल्चर की बात करते हैं तो एंशिएंट एंड मिडेवल इसी में आ जाएगा। वो मैं क्यों कह रहा हूँ, अगर आप पिछले 5 साल के पेपर्स को उठा के देखते हो तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है कि मुगल एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताओ या फिर, अ, अ, दिल्ली सल्तनत ने में किस तरह से, अ, खिलजीज के अंदर जो पूरे मार्केट रिफॉर्म्स किए गए थे उसके बारे में बताओ। ऐसा कभी भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया। तो क्योंकि पिछले 5 साल में कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है तो हम उसके ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। इन केस ऐसा क्वेश्चन आ भी गया तो आपके पास उतनी इंफॉर्मेशन है जो वहां पर लिखनी होगी।
तो ये समझो कि अब कोई बच्चा उठ के ये कह भी सकता है कि हम वो क्यों नहीं करेंगे, तो करने को तो हम सब कुछ कर सकते हैं, पर क्योंकि रिक्वायर्ड टाइम हमारे पास लिमिटेड है, उस लिमिटेड टाइम को हम बेस्ट यूज करेंगे। अब कल को कहने के लिए, कल को ये कहने के लिए कि हाँ मैंने सब कुछ करवा दिया, उसमें से ही ये सारे क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि मेंस में लिमिटेड इन्फॉर्मेशन है, history में तो खासकर उन्हीं से क्वेश्चन आएगा, बस क्वेश्चन का फॉर्म बदल जाएगा। पर क्योंकि आपका टाइम बहुत ज़्यादा प्रेशियस है, मैं उसी तरह से काम करूंगा। और जब इस बार पेपर आएगा तो वहां पर जाके देख भी लेना इसी लाइंस के ऊपर, क्योंकि हर साल पेपर का जो पैटर्न है वो बदलता जाता है, उसी के हिसाब से क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा। सो, सबसे पहले हम मॉडर्न history की बात करते हैं, 2022 की बात करेंगे। यहाँ पर हम पेपर को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि टॉपिक्स किस, किन में से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Why did the armies of the British East India Company, mostly comprising of Indian soldiers, win consistently against the numerous and better equipped armies of the Indian rulers? And यहाँ पर है गिव रीजंस। तो देखो ये जो टॉपिक है, ये जो क्वेश्चन है, क्या आप इसको कभी भी तैयार करके जा सकते थे? अगर आप पूरी history को पढ़ लो, जितनी भी किताबें हैं आप उसको पढ़ लो, आप खुद से तैयार नहीं कर पाते। जहां पर भी आपने फाउंडेशन बैच या किसी भी तरह की history की कोचिंग ली होगी, वहां पर ये क्वेश्चन नहीं करवाया होगा। ऐसा क्वेश्चन आपको ऑन the spot दिमाग लगा के ही यूज करना पड़ेगा या फिर लिखना पड़ेगा, यूज गलत कह गया। तो यहां पर क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आप तैयारी नहीं करके जा सकते, पर आपने पूरे ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ा, आपने सारे बैटल्स के बारे में भी पढ़ा है कि हाँ इस इस तरह से सारी बैटल्स हुई, अंग्रेजों ने किस तरह से पूरी कंसोलिडेशन की, उसी मटेरियल को, उसी नॉलेज को यूज करते हुए हम इस आंसर को लिखने की कोशिश करेंगे। ये जितने भी इस क्वेश्चंस के आंसर हैं वो भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। उसके साथ आपका थॉट प्रोसेस चलाने की भी कोशिश करूंगा कि अगर ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा गया तो हमारा अप्रोच क्या रहना चाहिए, क्योंकि history में ज्यादातर आपका अप्रोच क्या है आंसर लिखने में वही मैटर करेगा कितने आपके मार्क्स आ रहे हैं, कि साथ में हम किस तरह के एग्जाम्पल्स को मेंशन करते हैं, वही मोर और लेस आपके मार्क्स वहां पर लेके आएगा। Then why was there a sudden spurt in famines in the colonial India since the mid 18th century? मतलब कि 1750s के बाद हमारे इंडिया में बहुत सारे फेमीन्स का एकदम से क्यों गुबार आ गया, क्यों एकदम से आने लग गए? क्योंकि हम वहां पर सिंपल जाके क्या कितना सिंपल आंसर की समझाएंगे कि ब्रिटिशर्स के जब उन्होंने अपना पूरा जमाव कर लिया बंगाल के अंदर, उन्होंने अपना पूरा बैटल ऑफ बक्सर के बाद अब उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड बन गया, तो और ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन करने लग गए, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर जो पहले ही बहुत डिवास्टेशन से गुजर रहा था, उस टाइम के अंदर जो अकाल पड़ा हुआ था, उसके बाद जो फेमीन्स का दौर है वो एक विशियस साइकिल चल पड़ा था, जिसकी वजह से ये हमारे को देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो सिर्फ आपको एक इंफॉर्मेशन चाहिए वो ये है कि अगर आपको 1750 के बाद कुछ सर्टेन फेमीन्स के बारे में पता है जो हमारे इंडिया में आए, अगर वो आपको पता होगा तो वो आप साथ में as a value addition material लिख देंगे। उसके अलावा तो यहाँ पर सिर्फ आपको एक जनरल आंसर लिख के आना था। तो अगर आप इन दो क्वेश्चंस को देखें जो 2022 में इस मॉडर्न history से पूछे गए, कि आप उनको तैयार करके खुद से जाते, चाहे आप खुद से सारी history पढ़ लेते, तो आंसर है नहीं। अगर मैं भी कल को करवाऊंगा तो थीम्स को उठाऊंगा, उसको डिस्कस करूंगा, पर ऐसे क्वेश्चन जो कि इन जनरल इन सेंस होंगे उनको डिस्कस करना या फिर उनको कवर करना मुश्किल होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम आपके थॉट प्रोसेस के ऊपर काम करेंगे कि इस तरह से पेपर को अटेम्प्ट किया जाना चाहिए। जितने भी रिक्वायर्ड थीम्स होंगे वो हम अपने एंड से ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करने की कोशिश करूंगा, पर अगर आप ये समझ लेंगे कि पेपर को किस तरह से करना है वो आसान होगा। फिर 2021 की बात करते हैं, तीन क्वेश्चन है। Trace the rise and growth of social religious reform movement with special reference to Young Bengal and Brahmo Samaj. अब यहाँ पर सिंपल ये कह रहे हैं कि rise and growth of social religious reform movement क्यों हुआ है, उसको ट्रेस करना है। आप पहले इनिशियल लिख देंगे कि ब्रिटिश एम्पायर के आने की वजह से तो हमारे यहाँ पर रिवाइवलिस्ट मूवमेंट हुई, रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट हुई, ताकि हम अपने लोगों को समझा सकें, वो वगैरह सारा कुछ हम लिख देंगे। यहाँ पर साथ में आपने यंग बंगाल, हेनरी विवियन डेरोजियो, आपने जब Prelims की तैयारी करते हैं आपने पढ़ा था। ब्रह्मो समाज हमारे राजा राममोहन रॉय जी उनके द्वारा बनाया गया। तो कितना ही सिंपल क्वेश्चन है। अब अगर आपने अपने मेंस की तैयारी ना भी की होती तब भी आप इस क्वेश्चन को बड़ी आसानी से कर सकते थे। To what extent did the role of the moderate prepare a base for the wider freedom movement, and the question is comment. तो कितना इजी क्वेश्चन था कि किस तरह से मॉडरेट्स ने एक बेस तैयार कर दिया, क्योंकि मॉडरेट्स ही कांग्रेस को डोमिनेट करते थे जब 1885 की हमारी फॉर्मेशन होती है। वो एक बेस तैयार करके देंगे जिसके ऊपर हमारे एक्सट्रीमिस्ट आके खड़े हो जाएंगे। अब उस बेस के ऊपर, एक्सट्रीमिस्ट के बेस के ऊपर जब मास मूवमेंट बन जाएगी हमारे स्वदेशी मूवमेंट के साथ, तो गांधी जी आके उस पूरे प्लेटफॉर्म के ऊपर बैठेंगे एंड उसको फिर और एक डायरेक्शन में ले जाएंगे जिसको हम इंडियन नेशनल स्ट्रगल के नाम से जानते हैं, क्योंकि उस टाइम तक तो हम जो इंडिपेंडेंस के लिए सोच ही नहीं रहे थे। तो मॉडरेट्स के आपने बारे में आपने पढ़ा, आपने पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा गया था। Bring out the constructive programs of Mahatma Gandhi during the non-cooperation movement and civil disobedience movement. अब आप महात्मा गांधी जी को बहुत डिटेल में पढ़ते हैं जब भी आप Prelims के लिए पढ़ते हैं। कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम्स का मतलब क्या है कि किस तरह से उन्होंने देश के अंदर जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की। यहाँ पर हम एजुकेशन की बात कर सकते हैं, खादी जो उन्होंने प्रमोट किया उसकी बात कर सकते हैं, विलेज रिकंस्ट्रक्शन की बात कर सकते हैं, अनटचेबिलिटी को दूर करने की बात कर सकते हैं, क्योंकि वह कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम है। ये सारा कुछ आपको मोर और लेस पता है, ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं होगी जो आपको नहीं पता।
ऑल्दो कोर्स है, पर फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि जो सारा कुछ मैं आपको करवाने जा रहा हूँ वो आपको पता है, बस मैं आपके थॉट प्रोसेस के ऊपर काम करूंगा कि उस इंफॉर्मेशन को हम यूज किस तरह से करेंगे। थीम्स जितनी भी मैं आपको करवाऊंगा वो सारा कुछ आपको आता होगा, बस हम उसको चैनलाइज करना सीखेंगे। History is the most scoring and the most easiest part of all the GS जो हमारे पास डोमेन्स हैं या फिर टॉपिक्स है जो आप देखेंगे। फिर 2020 में evaluate the policies of Lord Curzon and the long-term implications on the national movement. Very easy question. Long, uh, Lord Curzon आप पढ़ते हैं 1899 से लेके 1905 के बीच में। And during his tenure we have read about universities जो कमीशन बैठी थी, उसके अलावा किस तरह से पार्टीशन ऑफ बंगाल किया गया जो सबसे मेन चीज़ थी जिसकी वजह से स्वदेशी मूवमेंट होगी। इसी तरह से पुलिस कमीशन बिठाई गई, बहुत सारी कमीशन लॉर्ड कर्जन के द्वारा बिठाई गई थी, जिसने इंस्टीट्यूशनलाइज किया, जिसने एक फाउंडेशन रखी हर एक चीज़ की। मान लीजिए हो सकता है आपको उस टाइम के अंदर जाके पॉलिसी ऑफ लॉर्ड कर्जन ना ध्यान में आए, पर ये जो आप टाइम पीरियड पढ़ते हैं पार्टीशन ऑफ बंगाल के पहले वाला, उसमें आप अगर आपने स्पेक्ट्रम भी पढ़ी हो तो वहां पर भी ये चीज़ कवर्ड मिलती है आपको कि किस तरह से लॉर्ड कर्जन ने कुछ कुछ चीज़ें की जिसकी वजह से बहुत प्रेशर बन गया। अल्टीमेटली पार्टीशन ऑफ बंगाल के डिसीजन की वजह से स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च हुआ। फिर हमारे जो नेशनल मास स्ट्रगल, जो मास स्ट्रगल है वो नेशनल लेवल के ऊपर चले गया, जिसकी वजह से डिवाइड हुआ एक्सट्रीमिस्ट मॉडरेट्स की वजह से। तो ये सारा कुछ हमने यहाँ पर लिख के आना है। आशा करता हूँ जब मैं कहता हूँ कि आपको ये पता होगा कि आप प्रीलिम्स क्लियर करके आ रहे हैं तो इतनी इन्फॉर्मेशन तो आपके पास है। 10 मार्क्स के लिए करना है, 150 शब्द हमने लिखने हैं। तो हमेशा कोशिश करो जो भी आप पढ़ रहे हो उस टाइम के अंदर कि उसको आप आंसर्स में किस तरह से यूज करोगे। अगर स्वदेशी मूवमेंट के ऊपर क्वेश्चन आता है तो आपके इंट्रोडक्शन क्या बनेगी, आपका कंक्लूजन क्या होगा, कितनी जल्दी आप सोच पा रहे हो स्वदेशी मूवमेंट के टेनेंट्स क्या है, उसके डोमेन्स क्या हो सकते हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे। Then since the decade of the 1920s, the national movement acquired various ideological stands and thereby expanded its social base. So since the decade of the 1920, 1920 में सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज क्या हुई, अगर हम पहली लाइन की बात करें वो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। पहली सबसे बड़ी अगर हम इवेंट की बात करते हैं तो उसके बाद क्या ऐसी चीज हुई कि स्टूडेंट्स आए हमारे इस पूरे प्रोसेस के अंदर, वर्कर्स आए, वुमेन आई, तो इससे अलग-अलग आइडियोलॉजिकल स्टैंड्स बनेंगे। पहले के टाइम के अंदर जो वर्कर्स हैं वो नहीं देखने को मिलते थे, पीजेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन उनकी नहीं देखने को मिलती थी। तो अलग-अलग आइडियोलॉजिकल स्टैंड बनेंगे and thereby expanded its social base, कि हमने इस बड़ी मूवमेंट के अंदर बाकी लोगों के सोच को भी अंदर लेके आए और इससे आप देखेंगे विद the time और ज़्यादा सोशल बेस एक्सपेंड होता गया। अब ऐसे आंसर्स को कोई भी परफेक्ट आंसर नहीं हो सकता, हमेशा ध्यान में रखना। अगर आप अपने आंसर को वहां पर जस्टिफाई कर रहे हैं, अगर आप ज्यादा से ज्यादा चीजों को, टॉपिक्स को, डोमेन्स को यहां पर ऐड कर रहे हैं, so therefore this answer is a complete in itself. कल को इन ऐसे क्वेश्चंस को कोई चैलेंज नहीं कर सकता क्योंकि ये सब्जेक्टिव इन नेचर है। तो हर एक आंसर क्योंकि history का है और क्योंकि वो सब्जेक्टिविटी के नेचर से ही पूछा जाएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिविटी तो यहाँ पर आ नहीं सकती, वो सीधा ये तो पूछ नहीं सकते कि आ, किस टाइम पीरियड के अंदर हमारे वेरियस मास मूवमेंट्स हुए हैं कि उसको एक बार बता दो। क्वेश्चन किस तरह से आएगा कि जितने भी मास मूवमेंट्स हुए उन्होंने इंडिया की सोसाइटी के ऊपर किस तरह से इम्पैक्ट डाला, उन्होंने इंडिया की इकोनॉमी के ऊपर किस तरह से इम्पैक्ट डाला, तो उन सारी थीम्स को हम यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। आपने हमेशा इस पूरे कोर्स के अंदर ये ध्यान में रखना है, along with the knowledge part, along with the content part that I will provide, कि आप अपनी सोच को किस तरह से डेवलप करें। क्योंकि अगर आपकी ये सोच या फिर मेंस के आंसर्स को लिखने की जो कला है अगर वो डेवलप हो जाएगी ना, तो आपके पास रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन पहले से है। नो डाउट कुछ कुछ चीज़ों के लिए आपको वो ज़रूरत रहेगी, वो मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। I am being very honest and being very transparent to you. मैं कभी भी हमेशा कोशिश करता हूँ कि चीज़ों को जितना सिंपल और जितना ईजी रखा जाए उतना ही वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। अगर मैं आपको ये कहने लग जाऊँ कि ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल था, वो आप उसी तरह के तरह से सोचने लग जाओगे, आपको लगेगा कि हाँ शायद ये करना मुश्किल है। पर अगर आप चीज़ों को ब्रेकअप करके देखोगे ना, बहुत ईजी वे में देखने की कोशिश करोगे, तो आपका दिमाग उसको बहुत ज़्यादा जल्दी प्रोसेस करेगा एंड जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा मल्टीपल टाइम्स आएगा। Then 2019, the 1857 uprising was the culmination of the recurrent big and small local rebellions that had occurred in the preceding hundreds, hundred years of the British rule, and the topic is या फिर directive is elucidate. Elucidate का मतलब होता है विस्तार में समझाना, खोल के समझाना। यहाँ पर ये बेसिक कह रहे हैं कि 1857 के पहले बहुत सारे छोटे बड़े रिवोल्ट्स हुए हैं, रिबेलियंस हुए हैं, and this revolt of 1857 was just a accumulation of all those revolts. तो आपने सिर्फ इतना समझाना है कि उसके 100 साल पहले किस किस तरह के रिवोल्ट हुए, पीजेंट हैं, ट्राइबल हैं, तो लोग दुखी हो चुके थे। और उसके अलावा एक दो आप अगर मिलिट्री रिवोल्ट्स को मेंशन कर दो जो आप पढ़ोगे, वो मैं आपको पढ़ा दूंगा, वो कंटेंट का पार्ट है, तो आंसर लिखना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो इसी कंटेंट को नो डाउट मैं प्रोवाइड कर दूंगा, पर अगर क्वेश्चन को देखोगे बहुत ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन नहीं है जो आपको पता ही नहीं होंगे। अगर आपको मान लो सर्टेन एग्जाम्पल्स ना भी पता हो तब भी आप ऐसे क्वेश्चन को वहां पर अटेम्प्ट कर सकते हो। और क्योंकि हर साल 20 में से 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो जिसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा अंदाज़ा नहीं होगा, पर क्योंकि आप उनको जनरल सेंस में अच्छे तरह से लिख के आओगे, आप बाकी बच्चों से ज़्यादा स्कोर कर पाओगे। Then examine the linkages between the 19th century's Indian Renaissance and the emergence of national identity. कि किस तरह से जब हमने अपने रेनेसां किया, अपने आप को दोबारा से रिसर्जेंस दिखाई। रेनेसां का मतलब आपको पता होगा, आपने अमेरिकन रेनेसां पढ़ा है, यूरोपियन रेनेसां पढ़ा है, एनलाइटनमेंट पढ़ा है, उसी की हम बात कर रहे हैं। बेसिकली यहाँ पर आप सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स के बारे में बहुत सारा रेफरेंस दोगे।
And the emergence of the national identity, कि किस तरह से 1857 के रिवोल्ट के बाद जो हमने एक नेशनलिज्म की भावना को जगाया, वो दोनों इस, इन दोनों में किस तरह से इंटरलिंकेजेस हैं, कि नेशनलिज्म ने किस तरह से इंडियन रेनेसां को स्पर किया और इंडियन रेनेसां ने किस तरह से नेशनलिज्म को स्पर किया। अब ये जो क्वेश्चन है ये आपका डिफिकल्ट कैटेगरी में आएगा। अभी तक 2020, 21, 22 में एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो कि डिफिकल्ट था, जिसको आपको लिखने में आ, मुश्किल आती। बाकी सारे क्वेश्चन सीधे थे, स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, आपको पता है इस इस तरह से उसका आंसर लिखा जाना है। पहला ऐसा आपको क्वेश्चन दिखा पिछले तीन साल के अंदर। तभी कह रहा हूं कि मॉडर्न history ऑल्दो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पर उसके लिए आपको जितनी चीज़ें चाहिए पता है, थीम्स हम करेंगे, पर आप हौसला रख के चलना और इसी के साथ ज़्यादा फोकस उन चीज़ों के ऊपर करना जिससे आपको रिटर्न ज़्यादा मिलेगा। Then many voices had strengthened and enriched the nationalist movement during the Gandhian phase. Elaborate. इसी तरह का क्वेश्चन हमने पहले देखा था वेरियस आइडियोलॉजीज का, कि 1920s के बाद किस तरह से वेरियस आइडियोलॉजीज हमारे इंडिया में चली। तो यहाँ पर गांधीयन फेज कौन सा है, जब गांधी जी हमारे इंडिया में आएंगे, he will become a mass leader. 1914 में वो आएंगे और मास लीडर 1918 के पास बन जाएंगे। तो उसी तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है that many voices has strengthened. तो वॉइसेस कौन सी है, women voice, worker voice, peasant voice, student voice, ये सारी वॉइसेस वही आइडियोलॉजीज की बात कर रहे हैं। तो history में क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन रेपिटेशन भी दिखती है, 2019 का क्वेश्चन उसको तोड़ मरोड़ के या फिर उसका ट्रेंड या व्यू पॉइंट चेंज करके 2020 में आपको सेम देखने को मिला। Then assess the role of the British imperial power in complicating the process of transfer of power during the 1940s. 1940s के आपके बाद आपको पता है कि एक के बाद एक मिशन आता गया, उन्होंने ट्रांसफर ऑफ प्रोसेस करना था। अल्टीमेटली वो माउंटबेटन प्लान के अंदर जाके मानेंगे कि हम प्रेस अपने पावर को ट्रांसफर कर रहे हैं कि अब से इंडिया जो आज़ाद देश बन जाएगा। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं जब उन्होंने ट्रांसफर ऑफ पावर करना था उस दौरान उनके द्वारा किस किस तरह का रोल निभाया गया, अच्छा रोल, बुरा रोल, कि बहुत लंबे टाइम तक वो माने ही नहीं, वगैरह वगैरह, ये सारा कुछ आपको लिख के आना है। अब जो आपको मेंस का मटेरियल मिलता है उसमें किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में आप चले जाओ, आपको 1940s के बाद किस तरह से हमारे इंडियन इंडिपेंडेंस तक हम पहुंचे, आपको सारे मिशंस करवा दिए जाएंगे, उसमें क्या-क्या चीज़ें थी वो बता दी जाएंगी। पर ऐसे क्वेश्चंस को आपको अपने दिमाग से ही सोचना पड़ेगा और यही मेरा काम कहेगा कि अगर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप सोचोगे क्या, क्योंकि मटेरियल मैं आपको सारा दूंगा, उस मटेरियल को यूज किस तरह से करना है अपने आंसर्स के अंदर, कि जब भी कोई क्वेश्चन आएगा कि ये पूछना क्या चाहते हैं, इसमें लिखना क्या होगा और क्वेश्चन की डिमांड क्या है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे ताकि आपके मार्क्स ज़्यादा आए, इसके ऊपर फोकस रहेगा।
Then 2018 एक ही क्वेश्चन है, throw light on the significance of the thoughts of Mahatma Gandhi in the present times. तो पिछले पाँच सालों में लगभग तीन से चार क्वेश्चंस गांधीयन लाइंस गांधी जी के इर्द गिर्द पूछे गए, which means that Gandhi ji is a very important personality जिनके बारे में हमारे को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो गांधी एज अ थीम को हम अलग से डिस्कस करेंगे, उनके व्यूज क्या थे इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर, वेस्टर्नाइजेशन के ऊपर, वो किस तरह से अनटचेबिलिटी को दूर करना चाहते थे, क्योंकि किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। So Mahatma Gandhi as such becomes an important personality to be covered for this year means, and along with that जितने भी पर्सनैलिटीज इस साल न्यूज में रहे हैं हम उनके बारे में भी पढ़ेंगे एज थीम्स, ताकि वो हम अच्छे से कवर कर लें। और इनकेस वहां से क्वेश्चन पूछा गया, क्योंकि 2018-19 के आसपास चैतन्य महाप्रभु जी के ऊपर क्वेश्चन आया था उनके टीचिंग्स के ऊपर, क्योंकि उस साल वो न्यूज़ में थे। तो इस बार में मैं कोशिश करूंगा जितनी भी रेलेवेंट पर्सनैलिटीज हम उनको डिस्कस करेंगे फॉर ऑल the domains, जैसे कि medieval India, ancient India, culture, फिर हम मॉडर्न history की बात करें, ये हम डिस्कस कर लेंगे। तो ये सारा कुछ आपकी मॉडर्न history की बात हो गई। तो यहाँ पर इसी तरह से मैंने कल्चरल history के सारे क्वेश्चंस को डिवाइड किया हुआ है। जब हम अपने पूरे लेक्चर को शुरू करेंगे, ये तो आज आपका इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, तो जैसे पहले मॉडर्न history हम शुरू करेंगे, मॉडर्न के मैंने आपको सारे क्वेश्चंस एक्सप्लेन कर दिए। कल्चर के शुरू करेंगे, पहले थॉट प्रोसेस समझाने की कोशिश करूंगा, then उसके बाद वर्ल्ड history, फिर पीआईसी। पर हम फोकस यही करे, करेंगे कि आप जितना भी टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं उससे जो आपका आउटपुट है वो ज़्यादा से ज़्यादा है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टाइम होता है, बच्चा गुमराह हो जाता है क्योंकि हर एक चीज़ उसको ये लगती है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी कर लो। पर अगर आप प्रीवियस ईयर्स को देख के चलेंगे, क्योंकि वही सबसे बड़ा रिफ्लेक्शन है आपके UPSC Mains का, उसको देखते हुए चलेंगे ताकि आपका रिजल्ट ज़्यादा से ज़्यादा है। So this will be whole agenda जिस हिसाब से हम कवर करेंगे। सारे क्वेश्चंस मैंने आपको निकाल के दे दिए हैं पिछले पाँच साल के हिसाब से। कल्चर की अगर हम बात करें, यहाँ पर स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन नहीं है जो आप ये समझ के चलें कि हाँ कोई बात नहीं, मैंने Prelims के लिए कल्चर पढ़ के गया था तो वहीं से कर लूंगा। जैसे Persian literary sources of medieval India reflect the spirit of the age, कि किस तरह से आपको पहले ये याद होना चाहिए कि पर्शियन लिटरेरी सोर्सेज कौन कौन से हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे राइटर्स का नाम आएगा, उनकी बुक्स का नाम आएगा और वो किस तरह से they reflect the spirit of the age. मैं आपको ये समझाऊंगा कि मान लो कोई भी किताब लिखी हो, किसी भी टाइम के ऊपर लिखी हो, वो उसमें क्या लिखा होगा। जैसे यहाँ पर हम पर्शियन लिटरेरी सोर्सेज, अब आपको पता है कि अकबर पर्शियन के अंदर लिखता था, उस मतलब उस टाइम की सारी जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी वो पर्शियन थी, क्योंकि हुमायूं जाके ईरान में रहा था, पर्शिया वहां से सीख के आया। उसके पहले टर्किश चलती थी हमारे इंडिया में बाबर के टाइम के अंदर, उसके बाद ये सारा ट्रेंड बदला और पर्शियन एक ऑफिशियल कोर्ट लैंग्वेज की तरह बन गई। अब यहाँ पर आपको कुछ ना ध्यान में होता, आपको अकबर ध्यान में आ जाता क्योंकि यहाँ पर मिडेवल इंडिया लिखा हुआ है। मिडेवल इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट राजा अकबर, अकबर पर्शियन में अपना जो पूरा सारा एडमिनिस्ट्रेशन करता था। बहुत फेमस किताब आपको कुछ ना याद है, एन ए अकबरी, आपको याद आ जाएगी कि हाँ एन ए अकबरी अबुल फजल ने लिखी थी। अगर आपने अच्छे से प्रीलिम्स दिया है तो आपको पता होगा कि एन ए अकबरी एक तरह से पूरा एक तो मुगल history के बारे में बताती है और उसी के साथ साथ जो अकबर की पूरी एडमिनिस्ट्रेशन है उसको विस्तार में उसको एक्सप्लेन करके हुए समझाती है कि हाँ इस तरह से ये जो उस टाइम का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन है वो चला करता था। तो यही चीजें तो आपने लिख के आनी है इस आंसर के अंदर, that how they reflect the spirit of the age, कि उस टाइम की एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, सोसाइटी किस तरह से है, रूलिंग किस तरह से की जाती है। तो हम हमेशा यही कोशिश करेंगे कि अगर किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछा जाए उसको टैकल किस तरह से करना है, दिमाग किस तरह से चलाना है। और जिस दिन आपका ये दिमाग चलने लग गया फिर मेंस बहुत ज़्यादा आसान है, प्रीलिम्स से भी बहुत ज़्यादा आसान है, क्योंकि आप सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आओगे, आपको आप किसी भी क्वेश्चन के अंदर फंसोगे नहीं। ये हो सकता है कि किसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कंटेंट ज़्यादा ना आता हो, कि स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स ना हो आपके पास, इस क्वेश्चन के लिए आपके पास और ज़्यादा कोई एग्जाम्पल ना हो, क्योंकि उस टाइम के अंदर तो बहुत सारे लिखेगी, तो वहाँ पर आपका कुछ क्वेश्चन या कुछ मार्क्स ओमिट आउट हो जाएंगे। पर ये समझो कि आप जितना ज़्यादा स्ट्रेच कर सकोगे आप उतना ज़्यादा मार्क्स लेके आ रहे हो, क्योंकि बच्चे ऐसे क्वेश्चंस को देख के डर जाते हैं कि इनको हम किस तरह से लिखेंगे। तो कल्चर को हम स्पेशल रेफरेंस देते हुए, क्योंकि मेरे हिसाब से और यूपीएससी के हिसाब से भी अब जो इसकी रेलेवेंस है, इंपॉर्टेंस है, वो बढ़ती जा रही है, तो उसको हम ध्यान में देखेंगे। Pala period is the most significant phase in the history of Buddhism in India. तो पालाज आपको पता है कि बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म को पैट्रोनेज उन्होंने दी गई थी। Significant phase in the Buddhism in India. तो ये ऑल्दो आपने बुद्धिज्म पूरा पढ़ा होगा, और पालाज आप कहाँ पर पढ़ते हैं, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल के अंदर पढ़ते हैं, पर आपको ये अब किस तरह से लिखेंगे कि पाला पीरियड के अंदर हम बुद्धिज्म को किस तरह से उसका सिग्निफिकेंट फेज आए। तो ऐसे क्वेश्चन जो आपको बिल्कुल समझ में ही ना आए कि लिखना इसमें क्या है, इसको हम किस तरह से टैकल करेंगे, इसके लिए किस तरह का कंटेंट लिख के आएंगे, उसके बारे में इस पूरे कोर्स में मैं बात करूंगा। और आशा करता हूं कि मैं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सकूं ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ सकें with respect to history and with respect to the overall thought process जो आपको इस मेंस में लेके जाना चाहिए। ठीक है, तो कल्चर history 2019 में एक ही क्वेश्चन है, highlight the Central Asian and the Greco Bactrian elements in the Gandhara art. Gandhara art आप पढ़ते हैं, वहां पर हेलेनिस्टिक आर्ट, ग्रीक आर्ट जो उसमें फीचर्स इसमें एड ऑन किए गए थे उसके बारे में आपको सिर्फ हाईलाइट करना है। जैसे मसल्स बन जाएंगे, हेलो का कंसेप्ट आ जाएगा, क्लोथ्स, अ, उस तरह से हो जाएंगे, वही सारे पॉइंट्स आपको लिख के आने हैं। तो बहुत ईजी क्वेश्चन था क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर हम इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं। तो हर एक क्वेश्चन को अभी मैं डिस्कस नहीं कर रहा, नहीं तो फिर ये बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। So this was all from my side. मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगले लेक्चर्स में मिलते हैं। Thank you so very much.